हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पे दो टॉपिक पे मैं बात करूँगा जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पे परेशान कर रही हैं कि गाइडलाइंस क्या होंगी गवर्नमेंट्स की NEET एंट्रेंस Examination के लिए, कंडक्टिंग के लिए, और गवर्नमेंट कितने Safely जो एन टी ए वो NEET एंट्रेंस Examination को स्टूडेंट्स की सेफ्टी के साथ यहाँ पे कंडक्ट कर सकता है। तो दोनों बात मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूँगा, तो वीडियो को स्किप किए बिना पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। पहली बात, अगर गाइडलाइंस की बात करें, जैसे कि अभी होम मिनिस्ट्री ने सी बी एस ई के लिए गाइडलाइंस रिलीज़ की थी कि मास्क स्टाफ हो, नॉन टीचिंग स्टाफ हो, स्टूडेंट्स हों, सबके लिए यहाँ पे कंपलसरी है। साथ ही साथ proper sanitization of the examination centre, daily examination centres को वहाँ पे सैनिटाइज़ किया जाए, हर एक चीज़ को वहाँ पे सैनिटाइज़ किया जाए। तो ये कुछ यहाँ पे कंपलसरी थी। फेस कवर्स हुआ, टीचर्स के लिए ग्लव्स हुए, तो ये सब के सब यहाँ पे कंपलसरी थे। ओके, तो यही सेम गाइडलाइंस आपकी जब NEET का ड्रेस कोड रिलीज़ होगा तो आप लोगों के लिए मास्क वहाँ पे कंपलसरी वहाँ पे कर दिया जाएगा, और ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पे है कि आपका मास्क वहाँ पे कंपलसरी किया जाएगा। लेकिन ये गाइडलाइंस यहाँ पे रिलीज़ किए हैं, लेकिन कितने Safely Examination हो सकता है, क्योंकि गवर्नमेंट जिस हिसाब से बोल रही है वो Safely Examination कंडक्ट करा सकती है। इसका मेन रिजल्ट गवर्नमेंट की Safely का आपको देखने को मिलेगा वन टू फिफ्टीन जुलाई, जब आपके सी बी एस ई बोर्ड के एग्जामिनेशन कंडक्ट यहाँ पे कराए जाएँगे। अगर गवर्नमेंट के कुछ पॉइंट्स को अगर देखें तो वो इतने वैलिड नहीं निकलेंगे जिस हिसाब से वो Safely की बात, सेफ्टी की बात कर रहे हैं। पहला है जैसे कि उन्होंने कहा कि वो डिस्टेंस मेंटेन करके रखेंगे। अगर वो डिस्टेंस मेंटेन करके रखते हैं तो कोई भी स्टूडेंट्स अगर एक प्लेस से दूसरी प्लेस तक ट्रैवल करके जाता है एंड सेकंड प्लेस टू वापस अपने एग्जामिनेशन सेंटर से घर आता है, तो वो स्टूडेंट्स किस किस लोगों से सामने से, किस लोगों के बगल से, कहाँ से निकल के जा रहा है, और उसको आप से-, उसको आप चेक कर सकते हैं, लेकिन जहाँ से वो क्रॉस होके जिसको आया आप उसको चेक नहीं कर सकते। सेकंड थिंग, आप मेंटेन कर सकते हैं कि आप अपने एग्जामिनेशन सेंटर्स को सैनिटाइज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई स्टूडेंट्स किसी कैब, किसी ऑटो या किसी प्राइवेट ऑटो से आ रहा है तो आप उसको कैसे वहाँ पे सैनिटाइजेशन पे आप उस ऑटोज़ को रख सकते हैं। या तो गवर्नमेंट्स को स्टूडेंट्स को पिक करने के लिए पर्टिकुलर सिटी में बसेस चलानी पड़ेंगी, जिससे स्टूडेंट्स उस पर्टिकुलर बस से ही एग्जामिनेशन सेंटर से अपने रिस्पेक्टिव स्लॉट्स में पहुँचें, क्योंकि अगर स्टूडेंट्स अगर किसी प्राइवेट ऑटो या टैक्सी से आते हैं तो फिर वहाँ पे उनके चांसेस बीमार होने के काफ़ी ज़्यादा हैं, जो गवर्नमेंट के लिए यहाँ पे एक चैलेंजिंग निकल के आता है। सेकंड थिंग है कि स्लॉट वाइज अगर आप एंट्री करवाएँगे, मान लीजिए आपके किसी पर्टिकुलर एग्जामिनेशन सेंटर पे अगर आपके प-, मैं आपसे ज़्यादा बच्चे ले रहा हूँ, मैं साढ़े तीन सौ बच्चे भी आपके मान लीजिए किसी पर्टिकुलर एग्जामिनेशन सेंटर्स पे पहुँचते हैं, अगर आप हंड्रेड हंड्रेड बच्चों का अगर आप स्लॉट बनाते हैं तो भी जो पहले स्लॉट में जो बच्चा होगा, जो आपका दो से पाँच के बीच में एग्जामिनेशन है, वो काफ़ी पहले एग्जामिनेशन सेंटर्स में एंटर कर जाएगा, जबकि उसका टाइम बेस्ड अब जो होगा कि वो चाहेगा कि सुबह एक घंटे पहले कुछ देख सकता था, कुछ वहाँ पे मूड फ्रेश कर सकता था, अपने माइंड को रेस्ट स्टेट में रख सकता था, लेकिन अब वो यहाँ पे काफ़ी पहले से एग्जामिनेशन सेंटर्स में पहुँच चुका है, तो फिर उस स्टूडेंट्स का जो टाइम जाएगा वो भी वहाँ पे एक चैलेंजिंग क्वेश्चन निकल के आता है गवर्नमेंट के लिए।
थर्ड सबसे बड़ा है कि जहाँ पे बार बार किया जा रहा है कि थर्मल स्क्रीनिंग आपकी की जाएगी। ये थर्मल स्क्रीनिंग तो ठीक है आप कर रहे हैं, लेकिन अगर उस दिन जो पेपर है जुलाई का मंथ होगा, काफ़ी ज़्यादा अगर आपकी गर्मी रही तो कोई स्टूडेंट्स अगर जो लाइन में खड़ा हुआ है एंट्री के लिए, वो अगर आधे घंटे धूप में खड़ा रहा तो उसका टेम्परेचर नॉर्मल है कि उसका टेम्परेचर बॉडी का इंक्रीज़ किया जाएगा। थर्मल स्क्रीनिंग में जो मीटर होगा वो बता देगा किसका टेम्परेचर है। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कोविड नाइन्टीन से। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो गवर्नमेंट के सामने ज़रूर आएंगे जब गवर्नमेंट एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने का प्लान करेगी, जब गवर्नमेंट पूरी तैयारी अपनी करेगी। तो इतना आसान नहीं होगा गवर्नमेंट के लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना। और देखते हैं गवर्नमेंट कैसे इसके रिगार्डिंग कोई नोटिफिकेशन यहाँ पे रिलीज़ करती है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट्स आएगा इन सभी के रिगार्डिंग तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो ज़रूर लाइक करें। Thank you.